हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त लाजीज मिठाई। अगर आप इसे एक बार बना के खाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी और केवल पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगी। तो आइए जानते हैं किस तरीके से इस मिठाई को हम बना के तैयार करेंगे। यहाँ पर हमने ब्रेड ली है, तो ब्रेड एकदम ताज़ी है, आपको जब भी लेना है एकदम ताज़ी ब्रेड से ये मिठाई को बनाना है। फिर ब्रेड को क्या करना है, इस तरीके से आपको बीच से अलग कर लेना है, यानी कि अच्छे से कटिंग कर लेना है बराबर से। ध्यान देना कि ब्रेड जो है टूटे नहीं बीच से, आपको बिल्कुल बराबर से इसको कट करना है। इस तरीके से हम इसे कट कर लेंगे। तो सारा ब्रेड इसी तरीके से कट करेंगे, जिसमें से एक ब्रेड जो ब्रेड के ऊपर सबसे साइड, जब ऊपर साइड से रहती है ना ब्रेड, वो वाली ब्रेड इसमें है, तो उस ब्रेड का भी आज हम बना के तैयार करेंगे। तो देखिए ये वाली ब्रेड जो है दोनों साइड से, एक साइड से ऐसे और एक साइड से जैसे साइड होता है ब्रेड का उस तरीके से है, तो इसको भी हम कट करके लेंगे। मतलब कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं करना है। ये मिठाई इस तरीके से ब्रेड से भी बन जाती है। तो बस इस तरीके से हम सारी ब्रेड को कट कर लेंगे और कट करने के बाद हमें क्या करना है, डायरेक्ट इस ब्रेड को फ्राई करना है। फ्राई करने के लिए पहले तेल अच्छे से गर्म होने देंगे और थोड़ा छोटा सा टुकड़ा ब्रेड का डाल के देख लेंगे वो तुरंत ऊपर आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर तुरंत ब्रेड का टुकड़ा ऊपर आ रहा है तो आपको क्या क्या करना है, एक एक ब्रेड लेना है और इस तरीके से आपको फ्राई कर लेना है। तो चलिए ब्रेड को हम फ्राई कर लेते हैं पहले। तो देखिए इस तरीके से आपको लाल निकालना है ब्रेड, इस तरीके से आपको निकाल करके लेना है। तो इसी तरीके से एक एक करके हम सारी ब्रेड फ्राई कर लेते हैं यहाँ पर। और फ्राई करने के बाद जो वो वाली ब्रेड थी, जिधर आपका जो ब्रेड का साइड होता है वो जो अगली साइड था, वो वाली ब्रेड भी आपको किस तरीके से फ्राई करनी है मैं यहाँ पर वो भी आपको बताऊंगी। तो यहाँ पर सारा ब्रेड हम इसी तरीके से फ्राई करेंगे। तो देखिए ये वाली ब्रेड जो है दोनों साइड से एक जैसी नहीं है, एक साइड आपका अलग है। तो क्या करना है, जिधर ज़्यादा ब्राउन नहीं है, जिधर वाइट है उधर ज़्यादा ब्राउन करना है, जिधर ज़्यादा ब्राउन है उधर लाइट ब्राउन करके छोड़ देना है। इसी तरीके से सारी ब्रेड फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद यहाँ हम बनाएंगे चीनी से शीरा। शीरा बनाने के लिए हमने आधी कटोरी चीनी और एक कटोरी पानी लिया है और गैस ऑन करेंगे और इसको बराबर से चलाते रहेंगे जब तक इसमें चीनी ना घुल जाए, क्योंकि इस प्रोसेस को करना आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि चीनी जो होती है ठिठुर जाती है, जिसे हम इलाहाबादी लैंग्वेज में बोलते हैं ठिठुरना, ठंड के मारा ठिठुर जाना या गर्म के मारा, तो वही हाल चीनी का भी है। अगर गैस पर आप चीनी को बराबर से नहीं चलाओगे तो ये ठिठुर जाती है। तो बराबर से जब तक इसमें मेल्ट ना हो जाए चीनी तो अच्छे से घोल बनाना है, फिर उसके बाद छोड़ देना है, इस तरीके से बॉयल आने देना है। जब इसमें उबाल आने लगे तो उबाल आने के बाद आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से कलछली में चम्मच में निकालना है और जब थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसमें हाथ लगा के चेक करना है कि ये चिपचिपापन आया है या नहीं आया इसमें। आपको इसमें कोई तार नहीं बनाना है, कोई भी चीज़ नहीं बनानी, खाली चिपचिपापन आपको देखना है आया है या नहीं। अगर आपने रसगुल्ला लाया है घर में, जो आप गुलाब जामुन लाते हैं उसका शीरा बचा हुआ है, तो आप उस शीरे से भी इस रेसिपी को बना सकते हैं, तब तो आपको शीरा बनाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर देखिए चिपचिपापन इसमें आ चुका है, तो अब इसमें गैस ऑफ कर दिया है हमने और गरम-गरम में ही हमें क्या करना है, एक एक ब्रेड को इस तरीके से डीप करना है और डीप करके सारी ब्रेड्स को निकाल लेना है। तो थोड़ा सा सोप होने देंगे, बहुत ज़्यादा सोप नहीं होने देंगे, थोड़ा सा होने देंगे ताकि ब्रेड जो है मुलायम हो जाए। और इसको इसी तरीके से सारी ब्रेड हम निकाल के तैयार कर लेंगे। और निकालने के बाद शीरे में मतलब डिप करने के बाद आपको क्या करना है, जो बचा हुआ शीरा है इस तरीके से ऊपर से डाल देना है। तो इस तरीके से सारे शीरे को हम डाल देंगे। इससे क्या होगा, जो थोड़ा बहुत अगर सोप अच्छे से नहीं हुआ होगा तो शीरा डालने से अच्छे से ब्रेड जो है शीरा को सोख लेगा। और शीरा सोखने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि आप अगर ब्रेड में इस तरीके से लगाएंगे तो शाही टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, फ्रेश दूध की मलाई है तो उसको अच्छे से हमने फेंट लिया है। फेंटने के बाद इस तरीके से मैं यहाँ पर इसको डेकोरेट कर रही हूँ। आप चाहो तो पूरी ब्रेड में मलाई को लगा के खा सकते हो, आप चाहो तो इस तरीके से बना सकते हो, थोड़ा थोड़ा लगा करके थोड़ा सा शाही लुक देगा इससे और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा लगता है। <coughs> आपको मलाई इस तरीके से फेंट के लगानी है। उसके ऊपर से काजू बादाम को एकदम कद्दूकस में हमने घिस करके लिया है, एकदम चूरा बना के उसको ऊपर से डालेंगे। और इसके बाद कुछ बादाम के टुकड़े हमने काट करके लिए हैं, उसको भी हम ऊपर से डालेंगे। बस इसे आप ठंडा करिए या आप गरम-गरम एंजॉय करिए, वैसे ठंडा करके खाइएगा बहुत टेस्टी लगता है। आप इसे फ्रिज में रख दीजिए, आराम से दो चार दिन तक खाइए, छः दिन तक खाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं। केवल पाँच मिनट में ये मिठाई आपकी बन के तैयार होती है, bread ki mithai है। आपको जब मन करे आप तब इसको खा सकते हैं। अगर रसगुल्ले का सीरा घर में आया है तो आप शीरे को वेस्ट ना करिए, आप इस रेसिपी को ज़रूर बना के ट्राई करिए। आपको रेसिपी कैसी लगेगी बनाने के बाद आप हमको ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी कैसी लगी पहले आप मुंह मीठा कर लीजिए तब बताइए। तो अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट में जरूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आए फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करिए। चैनल पहली बार चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही रेसिपी लाते रहते हैं। Thank you.